दोस्तों आपके सूट का गला बांगा टेडा हो जाता है या फिर बड़ा ज्यादा बन जाता है आप क्या करते हैं सबसे पहले गला काट लेते हैं तो ऐसी गलती कभी ना करें और बाद में आप पैस्टिंग वाला गला चिपकाते हैं तो आपको यह नहीं काटना सबसे पहले आपको देखिए क्या करना है सबसे पहले देखिए जिस कातर पर आप लो गला जमाना उस पर इसको चिपका लेना है ऐसे चिपका लेना प्रेश से अब यह चिप गया दोस्तों और यहां देखिए यहां पर कटाई करना है अब यहां से इस प्रकार इसको देखिए गलाई में यहां पर कपड़े को उपर जमा लेना है अब दोस्तों यह चिपक गया है आप देखिए सूट पर इसको पहले अटाइच करते हैं अब आपको क्या करना देखिए यहां पर फॉल्ड करकर यहां पर बीच में एक निशान लगा लेना है यह निशान लग देखिए अब इस सूट को हम लेते हैं सामना हमारा फेश है मान दो इसको यह मारा रख सूट है तो यहां पर देखिए जो यह निशान था यहां पर भी एक निशान लगा लेना है बीच में और यहां पर भी देखिए जो बीच का हिस्सा हमारा यहां पर निशान लगा लेना है और इसको इस प्रकार रखना देखिए सूल्टे की तरफ आप दोस्तों देखिए यह निशान है यहापर बीच में स्टाइच कर लेना और यहापर भी सीध में होना चाहिए अब आपको डूबलिंग है टांका लगाना है यापर अब दोस्तों सबसे पहले यहापर टांका लगाना है तो ही दोनों से मिल जाने चाहिए और यहापर पै अब यहां पर देखे दो दो सूत अंदर छोड़ेंगे इसको और यहां पर इसकी कटाई करेंगे यह गला हमारा लग गया यहां पर देखे ऐसे कटाई कर लेनी है और यहां पर देखे एक कुट सा हलकाहा लगा लेना है जहां पर भी जो रटेच हो थोड़े थोड़े ऐसे कर लेना है द्यान रहे टांक का हजोगो ना कटने पाई अब देखे आपको क्या करना है इसको पल्ट लेना है ऐसी और यहां पर एक टांका लगाना है आप एक डूबली के टांका लगा सकते हैं दोस्तों बाद में इसके तुरपाई होता है अब दोस्तों देख सकते हैं कितना फिनिसिंग के साथ हमारा गला बनकर रेडियो गया है यहाँ पर आप तुर्पाई कर सकते हैं तो इस प्रकार गला बनाएंगे तो कभी भी बांगा टेड़ा या छोटा बड़ा नहीं होगा दोस्तों जानके रिशेलेगे तो वीडियो को लाइचे निलको सकते हैं करीं